हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका my pharma tips YouTube channel पर। आज हम इस वीडियो में Azibact syrup के बारे में पूरी जानकारी लेने वाले हैं। Azibact syrup का मेनली यूज़ बैक्टीरियल इन्फेक्शन की समस्या दूर करने में किया जाता है। यह एक एंटीबायोटिक suspension है। डॉक्टर इसे छोटे बच्चों के लिए इस्तेमाल करते हैं। आइए इस suspension के बारे में और अधिक विस्तार से जानते हैं। यह suspension कैसे काम करता है, क्या इस्तेमाल होता है, इस suspension के क्या बेनिफिट है, क्या साइड इफेक्ट है, इस suspension से जुड़े सभी सवाल के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। वेल फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटे से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही हेल्थ और मेडिसिन से जुड़े वीडियो लाते रहता हूँ। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इप्का लेबोरेटरीज कंपनी का ये पंद्रह एम एल का सिरप आपको मेडिकल स्टोर पर पचपन रुपये में मिल जाएगा। दोस्तों, बताई गई कीमत समय के साथ कम या ज़्यादा हो सकती है। यह suspension खरीदने के लिए आपको डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन की ज़रूरत होती है। यह डॉक्टर के पर्ची पर मिलने वाला suspension है। बात करते हैं suspension में मौजूद कंटेंट के बारे में। Azibact syrup में ईच फाइव एम एल कंटेंट में, मतलब इस सिरप की पाँच एम एल की मात्रा में एजिथ्रोमाइसिन आई पी दो सौ एम जी यह कंटेंट समाविष्ट है। इसमें मौजूद एजिथ्रोमाइसिन यह ड्रग एंटीबायोटिक की क्लास में आता है। ये बॉडी में मौजूद बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ख़त्म करता है और उन्हें दोबारा होने से रोकता है। बात करते हैं इस सिरप के यूजर्स के बारे में। डॉक्टर इसे किन किन समस्या में इस्तेमाल करते हैं। इसका मेनली यूज बैक्टीरियल इन्फेक्शन की समस्या दूर करने में किया जाता है। इसे गले में इन्फेक्शन होने की समस्या दूर करने में भी यूज़ किया जाता है। इसे खांसी, बुखार, सर्दी, निमोनिया, कान का इन्फेक्शन होने की समस्या में भी यूज़ करते हैं। इसे स्किन इन्फेक्शन होने की समस्या जैसे फोड़े, फुंसी, स्किन लाल होना, स्किन में जलन होना, इन सभी समस्याओं में डॉक्टर इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं। इसे साइनस की समस्या, यूटीआई इन्फेक्शन जिसे हम मूत्र मार्ग का इन्फेक्शन भी कहते हैं, इन सभी समस्याओं को दूर करने के लिए डॉक्टर इस सिरप का इस्तेमाल एंटीबायोटिक के तौर पर करते हैं। इस सिरप के अन्य यूज जानने के लिए आप अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क कर सकते हैं। आपके डॉक्टर उनके अनुभव से इस सिरप का इस्तेमाल अन्य समस्याओं को दूर करने के लिए भी यूज कर सकते हैं। बात करते हैं सिरप के डोसेस के बारे में। आप अपनी समस्या अपने डॉक्टर को बताकर इस सिरप का डोज अपने डॉक्टर से निश्चित कर ले। याद रखें दोस्तों, इस सिरप का डोज आपके बच्चे के वजन और उम्र पर निर्धारित रहता है, इसलिए आप अपने बच्चे की समस्या अपने डॉक्टर को बताकर इस सिरप का डोज उनसे निश्चित कर ले। इसे अपने मन से अपने बच्चों को घर पर न दे। साइड इफेक्ट इस सिरप के इस्तेमाल से होने वाले दुष्परिणाम। यदि आपके बच्चों को इस सिरप में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो उन्हें बताए कि कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। यदि उन्हें बताए कि कुछ साइड इफेक्ट महसूस हो तो आप तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। इस सिरप के इस्तेमाल से उन्हें उल्टी, मितली, सिर दर्द, दस्त, एलर्जी, पेट दर्द, ये कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं।
प्रिकॉशन, इस सिरप को यूज़ करते समय सावधानियाँ। अगर आपके बच्चों को इस सिरप के इस्तेमाल से कोई साइड इफेक्ट होता है या फिर उन्हें इस सिरप में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो आप इस सिरप का यूज़ न करें। अगर आप अपने बच्चों को पहले से ही कोई अन्य एंटीबायोटिक सिरप टैबलेट दे रहे हो तो उसकी सूचना अपने डॉक्टर को अवश्य दे। इस वजह से इस सिरप का ड्रग इंटरेक्शन या ओवरडोज होने की संभावना कम होती है। अगर आपके बच्चे को लीवर या फिर किडनी से जुड़ी कोई अन्य समस्या है तो उसकी सूचना भी अपने डॉक्टर को अवश्य दे। इस सिरप को हमेशा डॉक्टर के निगरानी में ही यूज़ करें। इसे अपने मन से घर पर यूज़ न करें।
इस सिरप को इस्तेमाल करने से पहले इसे अच्छी तरह से हिलाएं, इसे अच्छी तरह से शेक करें और बाद में ही अपने बच्चों को दें।
दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन मिली हो तो वीडियो को लाइक करें और my pharma tips YouTube channel को सब्सक्राइब करें। उस चैनल पर आपको हमेशा मेडिसिन रिव्यूज़ मिलते रहेंगे। Thank you for watching this video.